देखें एक शाब्ध है प्रामर्ष तो इस्ट्वे में प्रामर्ष को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या अर्थर मतलब होता है जानेंगे एक्सांपल से सेंटेंसेस में शाथ को यूज करके अच्छित्रे से समझेंगे तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं शाथ हूँ क्या मतलब होता है प्रामर्ष का दिये प्रामर्ष मतलब दूश्ट्रे से ली जाने वाली सलाख, मार्ग दर्शन, राय, सम्मिती, मंतरणा, मश्वरा, तजवीज, तरकीब अपने से अधिक अनुभवी योग या परशिक्षे त्वयक्ती के पास जाकर पूछ ताच, विचार विमर्ष या तरक वितरक करने को हम प्रामर्ष बोलते हैं इंग्लिश में प्रामर्ष को बोलते हैं अड्वाइस और हेल्प टेकन फ्रॉम सम् प्रोफेशनल्स और एक्सपर्ट्स तो मतलब वह क्या कंसल्टेशन, अड्वाइस, कॉंसिलिंग, कॉंसिल, कैड़ड़न, गैड्वाइस, और भी इंग्लिश में इसके वर्ट्स हो सकते हैं अभे एक्जांपल से संटेंसे में समझते हैं शब्ड को चदरे से जैसे बोलेंगे हम बोल चाले तो इस तरह से शप्ट को परियोग करेंगे हम लोग कि विभिन राजनितिक दलों के सदस्य प्रामर्श लेने के लिए उसके पास आते हैं मतलब अग्लिश में members of the various political parties approach him for advice तो advice का मतलब प्रामर्श दूसरा example है कि किसी भी मामले में एक योग या विशेसग्य का प्रामर्श अवशेक है मतलब अग्लिश में in any case consultation of a qualified specialist is necessary तो consultation का मतलब प्रामर्श ठीक है तो उम्मीद आपने प्रामर्श शब्त को English और Hindi में example के साथ में अच्छी तरह से समझ ज़िया है Thanks for watching Educate Desk